Everyone, welcome to study journey with you. Friends, जैसा कि कल हम लोगों ने डिसाइड किया था कि अब हम जो HSSC TGT screening के लिए जो हमारी EVS ऐड हुई है, जिसके हमारे एग्ज़ाम में टेन परसेंट वेटेज रहने वाली है, तो उसके सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। तो ये आज मेरी फर्स्ट क्लास है। आप लोगों को आज का कंटेंट कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छी लगे, आपके लिए हेल्पफुल हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ में आपका एक कमेंट मुझे आगे के लिए भी मोटिवेट करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधे अपने मुद्दे की बात पर आते हैं। आप लोगों ने सिलेबस तो देख ही लिया होगा। ये मैंने जो फर्स्ट इसका जो EVS का जो सिलेबस है वो मैंने नोट किया है। उसके अंदर जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है वो हम उठाते हैं basics of ecology. सबसे पहले फ्रेंड्स, हमें ये पता होना चाहिए कि जो एनवायरनमेंट है वो क्या होता है। तो सबसे पहले आपको एनवायरनमेंट का पता होने के लिए कि एनवायरनमेंट होता क्या है उसको समझना आपको ज़रूरी है। तो एनवायरनमेंट में फ्रेंड्स, हम जो हमारे जो सराउंडिंग्स होती है उसका जो हम जो हमारे सराउंडिंग है उसके चारों तरफ का जो स्टडी होती है उसी को एनवायरनमेंट कहते हैं। एनवायरनमेंट एक एनवायरन शब्द होता है, उसी से आया है, ठीक है। तो चलिए जो हम ecology है उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं, धीरे धीरे करके ऐसे ही सारे टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। और आप फ्रेंड्स, एक बात और क्लियर कर देती हूँ कि ये आज मेरा फर्स्ट टाइम जो एक्सपीरियंस है वो है कि मैं स्क्रीन से पढ़ाने की कोशिश कर रही हूँ। तो आप लोगों को ये कैसा लगता है आप लोग ये भी कमेंट करके बताइएगा। अदरवाइज़ फिर हम नोट से और नोटबुक से ही पढ़ने की कोशिश करेंगे, सीधा नोटबुक से ही मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगी। तो ये आज मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ecology की कि what is ecology. Ecology जो है वो होता क्या है। तो फ्रेंड्स, ecology को हिंदी में क्या कहते हैं, पारिस्थितिकी कहते हैं। तो हमें पता होना चाहिए पारिस्थितिकी क्या होती है। तो जो ecology है वो दो शब्दों से मिलकर के बना है। जो दो ग्रीक वर्ड्स हैं वो कौन कौन से हैं, ओइकोस और लोगस। तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए दो वर्ड्स कौन कौन से हैं, ओइकोस और लोगस। ओइकोस का जो मीन्स होता है वो क्या होता है, आवास। और जो लोगोस का मीन्स होता है वो क्या होता है, किसी चीज़ की स्टडी करना। तो ecology के अंदर हम मोस्टली जो आवास होते हैं उनकी स्टडी करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले पारिस्थितिक शब्द का जो प्रयोग है वो किसने किया था? तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि जो ecology जो शब्द है उसका जो प्रयोग है वो रिटर ने ओक्योलॉजी के रूप में किया था। किसके रूप में किया था? ओइकोलॉजी के रूप में किया था। सबसे पहले रिटर ने ओइकोलॉजी के रूप में किसका प्रयोग किया? Ecology शब्द का प्रयोग किया, ठीक है। कब किया? अठारह सौ अड़सठ में किया। अभी ecology वर्ड है वो नहीं आया है, उसका किसी और ने प्रयोग किया था जो कि हम आगे देखेंगे।
नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है अर्नेस्ट हैकल। अर्नेस्ट हैकल ने 1969 में सर्वप्रथम इकोलॉजी शब्द को परिभाषित किया। तो जो अर्नेस्ट हैकल थे उन्होंने सबसे पहले इकोलॉजी शब्द को परिभाषित किया है। कब परिभाषित किया है? 1969 में। तो यहाँ से हमारे पास दो क्वेश्चन निकलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन निकल जाता है कि जो हमारे पास इकोलॉजी जो है उस शब्द का जो फर्स्ट टाइम जो प्रयोग था वो किसने किया था? रिटर ने किया था। किस शब्द के रूप में किया था? ओइकोलॉजी शब्द के रूप में किया था, ठीक है। और जो अर्नेस्ट हैकल है उन्होंने इकोलॉजी शब्द को सबसे पहले परिभाषित किया है, इकोलॉजी शब्द को सबसे पहले यूज किया है। कब किया है? 1969 में किया है। तो उन्होंने क्या बताया था कि किसी भी जीव के संपूर्ण कार्बनिक तथा अकार्बनिक वातावरण के आपसी संबंध को क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी कहते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों के साथ दो वर्ड नए जुड़े हैं, कार्बनिक और अकार्बनिक। अब हम आगे देखेंगे कि जो कार्बनिक है वो, वो क्या होते हैं, अकार्बनिक है वो क्या होते हैं। यानी कहने का मीन्स क्या है कि जो कोई भी जीव है, जीवित जीव का उसके भौतिक एवं जैविक वातावरण के साथ जो पारस्परिक संबंध होता है उसको क्या बोलते हैं? पारिस्थितिकी बोलते हैं। जीवित जीव के भौतिक एवं जैविक वातावरण, भौतिक फ्रेंड्स, भौतिक क्या होता है? भौतिक जो हमारा मतलब जिसके अंदर क्या नहीं होता, जो क्या होती है नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं, और जैविक वातावरण जिसके अंदर जीव होता है, जीवन होता है, जो लिविंग थिंग्स होती है, तो उसके अंदर कोई जीव रह रहा है तो उसके जो संबंध होते हैं उसी के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पारिस्थितिकी कहा जाता है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल है इकोसिस्टम का कि जो बायोस्फीयर है, बायोस्फीयर जो है उसके अंदर हमारा एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर और हाइड्रोस्फीयर तीनों क्या होते हैं? मिक्सअप होते हैं। एटमॉस्फेयर आप लोग समझते हैं वायुमंडल जिसके अंदर हम गैसों का अध्ययन करते हैं। बायोस्फीयर सॉरी लिथोस्फीयर जिसके अंदर स्थलमंडल चट्टानों के बारे में पढ़ते हैं, मिट्टी के बारे में पढ़ते हैं। हाइड्रोस्फीयर जलमंडल जिसके अंदर हम जीव जन जो जीव जंतु जल के अंदर रहते हैं या जो जो भी वाटर बॉडीज़ हैं उनके बारे में स्टडी करते हैं। इन सबको मिला करके क्या बन जाता है? बायोस्फीयर बनता है। तो I hope आप लोगों को यहाँ तक क्लियर हुआ होगा। और फ्रेंड जो कंटेंट चलने वाला है वो बाइलिंगुअल चलने वाला है, तो इस चीज़ की आप लोग टेंशन मत लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, इकोलॉजी के अंतर्गत जीवों के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। ये सभी क्या चल रही हैं? इकोलॉजी की ही डेफिनेशन चल रही है, जो कि अलग अलग तरह से इकोलॉजी को परिभाषित किया गया है। अब हमारे पास आ जाता है कि इकोसिस्टम क्या होता है। तो फ्रेंड्स इकोसिस्टम के अंदर हमें क्या पता होना चाहिए, इकोसिस्टम का सर्वप्रथम प्रयोग एजी टेंसले द्वारा 1935 में किया गया। तो ये चीज़ हमको याद रखनी है, बिल्कुल अच्छे से याद रखनी है कि जो अर्नेस्ट हैकल थे उन्होंने तो 1969 में सबसे पहले इकोलॉजी शब्द को परिभाषित किया था। और जो इकोसिस्टम है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, इकोलॉजी अलग है, इकोसिस्टम अलग है।
इकोसिस्टम को एजी टेंसले ने 1935 में सबसे पहले इसका प्रयोग किया था। अब हमें पता होना चाहिए कि जो इकोलो इकोसिस्टम होता है वो क्या होता है। तो इको सिस्टम एक ऐसी इकाई होती है जिसके भीतर वे सभी जैविक समुदाय आ जाते हैं जो एक निर्दिष्ट क्षेत्र के भीतर एक साथ कार्य करते हैं तथा भौतिक पर्यावरण के साथ इस तरह परस्पर क्रिया करते हैं कि ऊर्जा का प्रवाह निश्चित क्रम में होता रहे। यानी जैव समुदाय तथा अजैव वातावरण के संबंध को ही क्या कहते हैं, पारितंत्र कहते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोगों को समझ में आ रहा है, आ रहा होगा कि जो हमारा बायोस्फीयर है, ठीक है, वो भी किस एक तरह से किसका एग्जाम्पल हो सकता है, इकोसिस्टम का एग्जाम्पल हो सकता है, जिसके अंदर जैविक चीज़ और अजैविक चीज़ दोनों जुड़ करके एक निश्चित दिशा में काम करने लगते हैं, उसी को क्या कहते हैं, इकोसिस्टम कहते हैं। फ्रेंड्स आगे देखिए, आगे हमारे पास क्या आता है, घटक आ जाते हैं, कंपोनेंट्स आ जाते हैं। किसके कंपोनेंट्स हैं ये, हमारे इकोसिस्टम के कंपोनेंट्स हैं। इकोसिस्टम के कंपोनेंट्स के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं कौन-कौन से जो कंपोनेंट्स हैं वो पढ़ेंगे, एबायोटिक और बायोटिक, जैविक घटक और अजैविक घटक। फ्रेंड्स नाम से ही आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा कि जैविक घटक क्या होंगे, जिनके अंदर क्या होगा, जीवन होगा, यानी जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होंगे। और जो एबायोटिक कंपोनेंट्स कौन से होंगे, जो कि हमारे नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स होंगे, उनको हम अजैविक बोल सकते हैं, एबायोटिक बोल सकते हैं। ये क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, जैविक और अजैविक के अंदर क्या डिफरेंस होता है। अब फ्रेंड्स आगे देखिए, अजैविक को आगे थ्री सब डिवीजन कर सकते हैं इसका, कौन कौन से, फिजिकल यानी भौतिक, अकार्बनिक, ठीक है, और कार्बनिक, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है फ्रेंड्स, भौतिक जो होते हैं, भौतिक के अंदर हमारे क्या क्या आ जाते हैं, भौतिक के अंदर हमारे आ जाते हैं तापमान, आर्द्रता, प्रकाश, वायुमंडलीय दाब, स्थल आकृति, ये सब किसके अंदर आ जाते हैं, भौतिक कंपोनेंट्स के अंदर, यानी जो फिजिकल, जिसको हम फिजिकल यानी जो या जो हमारा एनवायरनमेंट है उसके अंदर टेम्परेचर मौजूद होता है, ह्यूमिडिटी होती है, ठीक है, और उसके अंदर और क्या होता है, जो एटमॉस्फेयर का जो प्रेशर होता है वो होता है, किस तरह की स्थल आकृति है, तो ये सब चीज़ें किसके अंदर आ जाती हैं, भौतिक कंपोनेंट्स के अंदर आ जाती है, फिजिकल कंपोनेंट्स के अंदर आ जाती हैं। अब नेक्स्ट हमारा आता है अकार्बनिक। अकार्बनिक क्या होता है फ्रेंड्स, अकार्बनिक के अंदर जल, मिट्टी, वायुमंडलीय गैस, खनिज, चट्टान, ये सब किसके अंदर आते हैं, अकार्बनिक के अंदर। आपको इनको याद रखना है। आप लोगों से एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से कौन सा अकार्बनिक घटक नहीं है, तो आप लोग इनको याद रखिएगा। अब हमारे पास आ जाता है कार्बनिक घटक। कार्बनिक घटक के अंदर जो प्रोटीन होती है, वसा होती है, कार्बोहाइड्रेट, ह्यूमस जो होता है, ये सब किसके अंदर आते हैं, कार्बनिक के अंदर आते हैं। तो ये आपको याद रखना है।
अभी हमने देखा था बायोटिक कंपोनेंट्स, ये तो हमने क्या पढ़े हैं, अबायोटिक कंपोनेंट्स, अजैविक जो घटक होते हैं उनके बारे में पढ़ा है। अब जो बायोटिक कंपोनेंट्स हैं उनके अंदर क्या क्या आते हैं, उत्पादक आ जाते हैं, उपभोक्ता आ जाते हैं और अपघटक आ जाते हैं। उत्पादक, इंग्लिश में उत्पादक को क्या कहते हैं, प्रोड्यूसर कहते हैं, उपभोक्ता कंज्यूमर्स और अपघटक डिकम्पोजर्स। तो अब इनके बारे में हम लोग थोड़ा थोड़ा सा जान लेते हैं, पहले भी आप लोग इनके बारे में थोड़ा थोड़ा जानते होंगे। अब आगे देखते हैं फ्रेंड्स, प्रोड्यूसर क्या होते हैं। तो प्रोड्यूसर आप लोगों ने पहले भी पढ़ा हुआ होगा प्रोड्यूसर क्या होते हैं, लेकिन यहाँ से देखने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड, जो प्रोड्यूसर होते हैं यानी जो हमारे प्रोड्यूसर को क्या बोल सकते हैं हम, उत्पादक बोल सकते हैं। तो नाम से ही क्लियर है जो क्या कर रहे होंगे, प्रोड्यूस करते होंगे। यानी प्रोड्यूस कौन करते हैं, हरे पौधे करते हैं। जो स्वपोषी जीव हैं, जो अपना भोजन खुद बना सकते हैं, उनको क्या कहते हैं, प्रोड्यूसर की कैटेगरी में डाल देते हैं। ठीक है, इसके अंतर्गत क्या क्या आते हैं, हरे पौधे आते हैं, कुछ खास जीवाणु आते हैं और जो शैवाल होता है, जो एल्गी होती है, वो भी प्रोड्यूसर की कैटेगरी में आता है। क्या करते हैं फ्रेंड, जो प्रोड्यूसर होते हैं यानी जो हरे पौधे होते हैं, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में सरल अजैविक पदार्थों से अपना भोजन बना सकते हैं। जो हरे पौधे होते हैं वो वायुमंडल से तो क्या लेते हैं, सी ओ टू गैस लेते हैं, साथ में और क्या लेते हैं, मिट्टी से क्या लेते हैं, जल लेते हैं। ठीक है, भूमि से जल लेते हैं और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल की प्रेजेंस में अपना भोजन खुद बनाते हैं। उस प्रोसेस को क्या बोल सकते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण उस प्रोसेस को बोलते हैं। तो जो अपना प्रकाश संश्लेषण की हेल्प से अपना खाना क्या कर रहे हैं, खुद बना रहे हैं, तो उनको क्या कहा जाएगा, प्रोड्यूसर कहा जाएगा। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। प्रोड्यूसर से आगे हमारे पास क्या आ जाता है, प्रोड्यूसर से आगे हमारे पास प्रोड्यूसर में क्या आ जाते हैं, क्या क्या जीव आ जाते हैं प्रोड्यूसर के अंदर। जो ऑटोट्रॉप्स होते हैं वो हमारे प्रोड्यूसर के अंदर आते हैं। जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं वो भी किसके अंतर्गत आते हैं, ऑटोट्रॉप्स के अंदर आते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स अब आगे देखिए, अब हमारे पास आते हैं कंज्यूमर्स, उपभोक्ता। उपभोक्ता को क्या होंगे भाई, जो हरे पौधे थे वो तो क्या कर रहे थे, अपना खाना खुद बना रहे थे, लेकिन वो किसी का खाना बन जाते हैं। हम हैं, हम क्या करते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं, और क्या खाते हैं हम लोग, वेजिटेबल्स खाते हैं, दूध पीते हैं, तो ये सब कहाँ से आ रहा है, ये सब हम किसी न किसी के ऊपर डिपेंड हैं। ठीक है, तो वो किस, जो किसी न किसी के ऊपर डिपेंड होते हैं उनको क्या बोलते हैं, कंज्यूमर्स बोलते हैं, यानी परपोषी, जो दूसरों के ऊपर डिपेंड होते हैं। अब इसके अंदर हम तीन तरह के जो हमारे क्या होते हैं, कंज्यूमर्स होते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। तीन तरह के कंज्यूमर्स कौन-कौन से होते हैं, तो चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं तीन तरह के जो कंज्यूमर्स हैं वो कौन-कौन से होंगे। फ्रेंड्स आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों का कोई भी डाउट है तो आप लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, और आप लोग मुझे जो भी सजेशन देना चाहते हैं वो भी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और मोटिवेशन के लिए प्यारा सा एक कमेंट भी ड्रॉप कीजिएगा।
तो अब हम देखते हैं कि प्राथमिक उपभोक्ता क्या होते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता फ्रेंड्स जो भोजन के लिए किस पे निर्भर करते होते हैं, पौधों पर निर्भर करते हैं। जो भोजन के लिए पौधों पर निर्भर करते हैं, शाकाहारी जो होते हैं उनको क्या कहा जाता है, प्राथमिक उपभोक्ता कहा जाता है। जैसे कि पशु हो गए, बकरी हो गई, ऊँट हो गया, खरगोश हो गया, तो ये सब क्या होते हैं, ये सिर्फ अपना साग सब्जी पेड़ पौधे खाकर ये अपना पेट भर लेते हैं, तो इनको क्या कहा जाएगा, प्राथमिक उपभोक्ता कहा जाएगा। सेकंड हमारे पास आता है द्वितीयक उपभोक्ता। फ्रेंड्स द्वितीयक उपभोक्ता कौन से होते हैं, जो अन्य प्राणियों पर निर्भर करते हैं, जो अपने भोजन के लिए दूसरे प्राणियों पर निर्भर करते हैं। जो प्राथमिक उपभोक्ता थे वो तो भोजन के लिए पौधों पर निर्भर कर रहे थे, लेकिन जो द्वितीयक उपभोक्ता हैं वो अपने भोजन के लिए दूसरे प्राणियों पर निर्भर कर रहे हैं। जैसे कि सांप है, सांप क्या खाता है फ्रेंड्स, चूहे को खा जाता है ना, तो सांप क्या हो गया, द्वितीयक उपभोक्ता हो गया। भेड़िया है, भेड़िया किसको खा जाएगा, बकरी को खा जाएगा, तो भेड़िया भी किसके अंदर आ गया, द्वितीयक उपभोक्ता के अंदर आ गया, जो सेकेंडरी जो हमारे कंज्यूमर्स हैं उनके अंतर्गत आ गया। अब बात करते हैं तृतीयक उपभोक्ता। ठीक है, तृतीयक उपभोक्ता क्या होते हैं फ्रेंड्स, जो प्राथमिक व द्वितीयक दोनों पर निर्भर करते हैं। जैसे कि बाज हो गया, अब बाज क्या करता है, बाज को कुछ पेड़ पौधा में मतलब कुछ मिल गया तो उसको भी खा लेगा, ठीक है, यानी उसको कुछ नहीं मिल रहा और कुछ फल वगैरह मिल गया तो उसको भी खा लेगा। सांप चील मिल गई, सॉरी चील बोल रही हूँ, सांप चूहा मिल गया तो उसको भी खा लेगा, ठीक है। तो ये किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, प्राथमिक व द्वितीयक दोनों पर निर्भर करते हैं, उनको क्या कहते हैं, तृतीयक उपभोक्ता कहते हैं। जैसे कि अब शेर है, तो शेर फ्रेंड्स क्या करता है, जो प्राथमिक उपभोक्ता थे, जो खरगोश है उसको भी खा सकता है, सांप आए उसको भी खा सकता है, भेड़िए को भी खा सकता है। तो ये जो तृतीयक वाले उपभोक्ता हैं, आप लोग मेरे कहने का मीन समझ रहे होंगे कि जो हमने अभी डिस्कस किए हैं प्राथमिक उपभोक्ता और द्वितीयक उपभोक्ता, उनके ऊपर जो डिपेंड होते हैं उन्हीं को क्या कहते हैं, तृतीयक उपभोक्ता कहते हैं। ये शाकाहारी भी होते हैं, मांसाहारी भी होती हैं, इनको ओमनीवोर्स भी कहा जाता है, यानी सर्वाहारी भी कहा जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग स्क्रीनशॉट अगर लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट लेते हुए चल सकते हैं ताकि आपको रिवीजन में आसानी हो सके, या फिर आप अपने इसी तरह से अपने अपनी हैंडराइटिंग में कुछ और भी पॉइंट्स ऐड करके अपने नोट्स बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं अपघटक की। अपघटक क्या होते हैं फ्रेंड्स? अपघटक किसको बोलेंगे हम, डिकम्पोजर्स, यानी जो किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, मृत जीवों पर डिपेंड करते हैं। कुछ बैक्टीरिया वगैरह होते हैं, कुछ कवक वगैरह होते हैं, वो किसकी कैटेगरी में आते हैं, किसकी कैटेगरी में आते हैं, वो जो डिकम्पोजर्स हैं उसकी कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं आगे, जैसे कि हमारे पास क्या हो गया, एक सेकेंड फ्रेंड्स, मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं फ़र्स्ट टाइम ऐसे ट्राई कर रही हूँ तो मुझे काफ़ी दिक्कत भी आ रही है, लेकिन मैं फिर भी वीडियो तो बनाकर ही रहूँगी, आप लोगों की हेल्प मुझे ज़रूर करनी है।
ऐसे ही धीरे धीरे सीख जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब मैं आगे आपको क्या बता रही थी कि जो हमारे जो डिकम्पोजर्स होते हैं वो मृत जीवों पर निर्भर करते हैं। कुछ बैक्टीरिया और कवक इसके श्रेणी में आते हैं। एक जो पिक्चर प्लांट होता है वो भी इसी श्रेणी में आता है, है ना, क्योंकि वो क्या होता है, सेप्रोफाइट्स होता है, ठीक है, यानी वो जो कीट जो उसके पास आते हैं उनको वो अपने अंदर बंद कर लेता है और उन्हीं से अपना खाना बनाता है। फ्रेंड्स, एक यहाँ से आपके पास एमसीक्यू क्वेश्चन बनता है कि जो युगलिना होता है, युगलिना परपोषी एवं स्वपोषी दोनों होते हैं। युगलिना को परपोषी भी कहा जाता है और स्वपोषी भी कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन आपको याद रखना है, इसको क्वेश्चन मार्क कर लीजिएगा, क्या पता यहीं से सीधा क्वेश्चन बन जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया होगा। अब आगे चलते हैं टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम। जो इकोसिस्टम की जो टाइप्स होती हैं वो कौन-कौन सी हो सकती हैं उसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। फ्रेंड्स, इकोसिस्टम में हमने अभी क्या पढ़ा था कि इकोसिस्टम के अंदर जो जैव कारक है, अजैव कारक है, वो सभी मिलकर के एक तरह से अब आगे जो एनर्जी का जो संचारण होता होना रहता है उसके लिए कार्य करते हैं। तो जो टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम के अंदर दो तरह के इकोसिस्टम हो सकते हैं। कौन-कौन से हो सकते हैं? स्थलीय इकोसिस्टम और जलीय इकोसिस्टम। फ्रेंड्स, स्थलीय यानी जो ये कैसे होंगे, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, और जलीय एक्वेटिक इकोसिस्टम। तो स्थलीय के अंदर दो टाइप्स आती हैं, कौन-कौन सी? प्राकृतिक इकोसिस्टम और कृत्रिम इकोसिस्टम। प्राकृतिक के अंदर क्या-क्या आ जाते हैं, देखिए पहले हम प्राकृतिक को देखते हैं फिर कृत्रिम को देखेंगे। प्राकृतिक के अंदर हमारे घास स्थल आ जाते हैं, वन आ जाते हैं, मरुस्थल आ जाते हैं। ये सब किसके अंतर्गत आ जाते हैं? प्राकृतिक इकोसिस्टम के अंदर। जैसे कि प्रेरी है, पंपास है, ये जो घास स्थल हैं ये कहाँ पर पाए जाते हैं? यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, अमेरिका में पाए जाते हैं। प्रेरी और पंपास घास स्थल कहाँ पाए जाते हैं? अमेरिका में। सुहाना है, वेल्ड है, ये कहाँ पर मिलते हैं? अफ्रीका में। तो ये कुछ घास स्थल हैं। और कुछ वन तो आप लोग जानते हैं, मरुस्थल के बारे में भी आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो ये सब किसके अंतर्गत आते हैं? स्थलीय इकोसिस्टम के अंतर्गत आते हैं। जबकि बात करें हम जलीय इकोसिस्टम की, तो जो बाग बगीचे हैं, जो फसल स्थल हैं, जहाँ पर हमने खेत उगा रखे हैं, अपनी फसल उगा रखी है, वो सब किसके अंतर्गत आते, सॉरी, वो सब किसके अंतर्गत आते हैं? कृत्रिम इकोसिस्टम के अंतर्गत। ये हमने स्थलीय के अंदर प्राकृतिक पढ़ा था, घास स्थल, वन और मरुस्थल जो अपने आप होते हैं। कृत्रिम जो इकोसिस्टम मनुष्य बनाता है, ठीक है, जैसे कि बाग बगीचे हो गए, घास घास सॉरी फसल के स्थल हो गए जहाँ पर हम फसल उगाते हैं, तो वो किस में आते हैं? कृत्रिम इकोसिस्टम में आते हैं। ओके, गॉट इट। जो जलीय इकोसिस्टम होते हैं, जलीय इकोसिस्टम के अंतर्गत हमारे आ जाते हैं स्वच्छ जलीय, ठीक है, और स्वच्छ जलीय और लवणीय जल। स्वच्छ जल में जैसे कि रुका हुआ जल तालाब के अंदर, बहता हुआ जल नदी के अंदर, ठीक है, और लवण जल में जो समुद्र है वो आ जाते हैं। तो ये जलीय इकोसिस्टम के एग्जाम्पल हो गए स्वच्छ जलीय और स्वच्छ जलीय को अलवणीय जलीय भी बोल सकते हैं। और लवणीय जल कहाँ मिलता है? समुद्रों में मिलता है। तो समुद्रीय जल जो रुके रुके हुए जल का अगर हमसे इकोसिस्टम पूछता है तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? तालाब होगा। और बहते हुए जल का पूछेगा तो नदी होगा। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम, स्थलीय एंड जलीय। स्थलीय के अंतर्गत प्राकृतिक एंड कृत्रिम। प्राकृतिक में घास स्थल, वन और मरुस्थल। कृत्रिम के अंतर्गत बाग बगीचे और फसल स्थल। जलीय के अंतर्गत स्वच्छ जलीय और अस्वच्छ जलीय, यानी जिसको हम लवणीय जल बोल रहे हैं, जो समुद्र में होता है। रुके हुए जल का एग्जाम्पल तालाब, बहते हुए जल का एग्जाम्पल नदी। तो आई होप आप लोगों को यहाँ तक अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब आगे चलते हैं। अब हम इसके अंतर्गत क्या पढ़ेंगे? खाद्य श्रृंखला, फूड चेन के बारे में पढ़ेंगे। फूड चेन क्या होती है? तो फ्रेंड्स ये ऐसे टॉपिक हैं जो आप लोगों ने कहीं ना कहीं थोड़े बहुत पहले पढ़े भी होंगे, तो आप लोग इनको एक सरसरी नज़र से देखेंगे तो आप लोगों के जो पॉइंट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। फ्रेंड्स फूड चेन के अंतर्गत क्या होता है? A chain of transfer of food energy from one group to another group through a series of steps called trophic levels is called a food chain. ये तो क्या हो गई, फूड चेन की डेफिनेशन हो गई, जिसके अंतर्गत एक चेन बन जाती है, एक श्रृंखला बन जाती है, जिसके अंदर जो एनर्जी है वो एक लेवल से दूसरे लेवल पर क्या होती है, ट्रांसफ़र करती है। वीडियो को फ्रेंड्स कंप्लीट देखिएगा। अभी हम जो लिंडेमान ने टेन परसेंट रूल दिया था उसको भी देखने वाले हैं, ठीक है। अगर यहाँ तक आ चुके हैं तो वीडियो को आप लोगों को कंप्लीट ही देखना है, ठीक है। तो जो चेन बनेगी जिसके अंतर्गत क्या हो रहा है, ट्रांसफ़र ऑफ एनर्जी हो रहा है, उसी को क्या कहा जाता है, फूड चेन कहा जाता है, आहार श्रृंखला कहा जाता है, खाद्य श्रृंखला कहा जाता है। तो ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया। जैसे कि हमारे जो प्लांट्स थे, प्लांट्स को जो डियर है वो उनको खा जाता है और जो डियर है उसको टाइगर खा जाता है। तो इस तरह से फूड चेन चलती रहती है। अब हमारे पास आता है ट्रॉफिक लेवल क्या होता है। मैंने अभी आप लोगों के साथ ट्रॉफिक लेवल का जिक्र किया ना, तो ट्रॉफिक लेवल की डेफिनेशन क्या होगी, each level of a food chain. Food chain के अंदर जो लेवल बन रहे हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ से देखेंगे कि जो ग्रास है, घास है, उसको कौन खा गया फ्रेंड्स, ग्रास होपर यानी टिड्डा खा गया। टिड्डे को फिर कौन खा गया, फ्रॉग खा गया, मेंढक खा गया और मेंढक को फिर सांप खा गया। तो इस तरह से ये जो फूड की जो चेन है वो चलती रहती है। तो इसका जो, जो ये जो लेवल है इन्हीं को क्या बोलते हैं, फूड चेन के जो लेवल हैं। ये जो फर्स्ट लेवल था, ये सेकंड लेवल, ये थर्ड लेवल, ये फोर्थ लेवल, इस तरह से जो लेवल चल रहे हैं उन्हीं को क्या कहते हैं, ट्रॉफिक लेवल कहते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखिएगा कि जो हमारे जो ग्रास है, ग्रास किसके अंतर्गत आएगी? हमारी प्रोड्यूसर के अंतर्गत आएगी। यहाँ से आप लोगों के जो थोड़े बहुत आपको डाउट बचे हैं वो क्लियर हो जाएंगे। ग्रास किसके अंतर्गत आएगी? प्रोड्यूसर के अंदर, क्योंकि घास को हम खाना देते नहीं है फ्रेंड्स, वो अपना जो भोजन है वो स्वयं बनाती है, ठीक है। तो घास किसके अंतर्गत आएगी? प्रोड्यूसर के अंदर। और अब जो हमारे प्राइमरी कंज्यूमर्स हैं उसके अंदर क्या आ जाएगा? हमारा ग्रास होपर, क्योंकि वो किसके ऊपर डिपेंड है? प्रोड्यूसर के ऊपर डिपेंड है, तो वो किसको क्या मानेंगे उसको? प्राइमरी कंज्यूमर। अब जो सेकेंडरी कंज्यूमर्स हैं वो किसके ऊपर डिपेंड है? प्राइमरी कंज्यूमर्स पे। और जो टेरिसरी जो हमारे कंज्यूमर्स हैं, जो तृतीयक हमारे उपभोक्ता हैं, सांप है, वो किसके ऊपर डिपेंड है? सेकेंडरी के ऊपर डिपेंड है। तो I hope आप लोगों को यहाँ से क्लियर हो गया होगा फ्रेंड्स। अब आगे देखते हैं, जो फूड चेन है वो दो तरह की हो सकती है। कौन कौन सी? टेरेस्ट्रियल फूड चेन, ठीक है, और एक टेरेस्ट्रियल फूड चेन के अंतर्गत हमारा क्या आता है? टेरेस्ट्रियल फूड चेन यानी जो स्थल पे चलती है। सबसे पहले प्लांट होगा, प्लांट को ग्रास होपर खा जाएगा, ग्रास होपर को माउस, माउस से फिर स्नेक और फिर हॉक यानी चील बाज वगैरह कोई भी उसको खा लेगा, ठीक है। तो ये टेरेस्ट्रियल फूड चेन चलती रहती है, यहाँ पर एनर्जी का ट्रांसफ़र होता रहता है एक लेवल से दूसरे लेवल पर, ठीक, ओके। अब होती है हमारी एक्वेटिक। ये जो यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? Aquatic food chain, A Q U A T I C, aquatic food chain. तो फ्रेंड्स एक्वेटिक फूड चेन क्या होती है? एक्वेटिक फूड चेन यानी जो जल के अंदर चलती है, जो जल के अंदर जो जीव जंतु रहते हैं वहाँ पर भी तो फूड चेन चलती है ना, ठीक है, उसी को क्या बोलते हैं? एक्वेटिक फूड चेन बोलते हैं। सबसे पहले उसके अंतर्गत क्या होता है? फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स को कौन खा जाएगा? जू प्लैंक्टन्स। जू प्लैंक्टन्स को क्या कौन खा जाएगा? हेरिंग। हेरिंग यानी स्मॉल फिश होती होगी। और फिर उसको कौन खा जाएगा? टूना, जो बिग फिश होगी। और वेल जो लार्जेस्ट, जो सबसे बड़ी जो फिश होती है वो वेल होती है, वो इन, इसको खा जाएगी टूना को। तो इस तरह से यहाँ पर भी क्या चल रहा है? एनर्जी का ट्रांसफ़र चल रहा है। तो I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, फूड वेब। फ्रेंड्स मैं सिर्फ आप लोगों को पॉइंट टू पॉइंट बताते हुए चल रही हूँ, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए फूड वेब क्या होती है। In network of interconnection of food chains is called food web. कि जो हमारी जो फूड चेन है उनका जो इंटरकनेक्शन हो जाता है उसी को क्या बोलते हैं? फूड वेब बोलते हैं। देखिए फूड वेब को हम किस तरह से समझेंगे, फूड वेब को समझने की कोशिश करते हैं। जो खाद्य जो जाल बन जाता है, आहार जाल जिसको बोलते हैं, वो किस तरह से बनता है। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हमारे पास क्या थी? ग्रास थी। ग्रास को कौन खा रहा था? ग्रास होपर खा रहा था।
ग्रास हॉपर को हमारी छिपकली खा गई, लिजार्ड खा गई, और उसको फिर कौन खा गया, बाज या उसको चील खा गई, ठीक है। तो फ्रेंड्स एक तरह से ये क्या हो गई, ये हमारी फूड चेन हो गई, ये फूड चेन वन हो गई, ठीक है। अब क्या हुआ भाई, ग्रास को किसने खाया, रैबिट ने खाया, और रैबिट को सीधा कौन खा गए, बाज खा गई, ठीक है। तो ये हमारी क्या हो गई, सेकंड फूड चेन हो गई। थर्ड फूड चेन में क्या बता रहा है कि जो ग्रास थी, ग्रास को किसने खाया, माउस ने खाया, माउस को कौन खा गया, स्नेक खा गया, और स्नेक को कौन खा गया, बाज या चील खा गई। ये हमारी थर्ड फूड चेन हो गई। अब जो ग्रास थी उसको किसने खाया था, माउस ने खाया था, माउस को सीधा कौन खा गई, बाज खा गई, ठीक है। तो ये हमारी क्या हो गई, फोर्थ फूड चेन हो गई। तो ये इस तरह से जो फूड चेन है उनका क्या बन रहा है, एक जाल बन रहा है। तो इस जाल को ही क्या कहा जाता है, फूड वेब कहा जाता है। आप लोगों को अच्छे से एग्जाम्पल की हेल्प से समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, जो types of food chain, food chain जो होती हैं उनकी जो टाइप्स होती हैं वो क्या-क्या होती हैं उनको देखते हैं। सबसे पहले होती है ग्रेजिंग फूड चेन और सेकंड होती है डेट्रिटस फूड चेन। तो जो ग्रेजिंग फूड चेन होती है वो क्या होती है उसको देखिएगा। जो ग्रेजिंग फूड चेन होती है हमारी, उसको देखने की कोशिश कीजिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा। जो ग्रेजिंग फूड चेन है वो क्या कहती है कि ये प्रोड्यूसर से स्टार्ट होती है और फिर छोटे जीव के द्वारा बड़े जीव की ओर बढ़ती है। कहाँ से स्टार्ट होती है ये? प्रोड्यूसर से स्टार्ट होती है, यानी ग्रीन प्लांट से स्टार्ट होती है। ग्रीन प्लांट्स को फिर ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर को फिर फ्रॉग और फिर फ्रॉग को फिर स्नेक। तो ये ग्रेजिंग फूड चेन होती है। ग्रेजिंग फूड चेन के अंदर आपको क्या याद रखना है, किससे स्टार्ट होगी, प्रोड्यूसर से स्टार्ट होगी। ओके, अब नेक्स्ट आ जाती है डेट्रिटस फूड चेन। अब देखिए डेट्रिटस फूड चेन क्या होती है, ये किससे स्टार्ट होती है फ्रेंड्स, ये जो डेड ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनसे स्टार्ट होती है। जो डेड ऑर्गेनिजम्स होती हैं, जो डेट्रिटस फूड चेन है हमारी, वो किससे स्टार्ट होती है, डेड ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट होती है। जैसे कि जो हमारे डेड ऑर्गेनिज्म होते हैं वो जो बैक्टीरिया होते हैं उनको क्या करते रहते हैं, डिकम्पोज करते रहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो डेट्रिटस, डेट्रिटस फूड चेन है वो हमेशा डेड ऑर्गेनिक मैटर से स्टार्ट होती है और माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा कहाँ तक जाती है, प्रोड्यूसर तक जाती है। आप लोगों को ये पॉइंट समझ में नहीं आ रहा होगा। देखिए जैसे कि क्या होते हैं हमारे पास डेड ऑर्गेनिज्म, आप लोग ये मान लीजिए कि लीव्स हैं, वो पेड़ से टूट करके ज़मीन पर गिर गई हैं, सूख गई है। सूखने के बाद क्या हो चुकी हैं, वो डेड हो चुकी हैं, लेकिन वो बैक्टीरिया की हेल्प से जो बैक्टीरिया है वो उनको किस में कन्वर्ट कर देते हैं, उससे क्या बना देते हैं, ह्यूमस सुना होगा ना आपने, ह्यूमस बना दिया। और उस ह्यूमस को कौन कंज्यूम कर रहा है, जो प्रोड्यूसर, जो पेड़ पौधे हैं वो कंज्यूम कर रहे हैं।
तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि जो डेट्रिटस फूड चेन है वो कहाँ से स्टार्ट होगी, हमेशा डेड ऑर्गेनिज्म मैटर से स्टार्ट होगी और कहाँ तक जाएगी, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से होते हुए प्रोड्यूसर तक जाएगी। जो ग्रेजिंग फूड चेन है वो प्रोड्यूसर से होते हुए छोटे जीव के द्वारा कहाँ पर चलती है, बड़े जीव की तरफ बढ़ती है। अब हमारा इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक आ जाता है और बस अब ये हमारा लास्ट ही टॉपिक है, तो इसको अच्छे से समझिएगा, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आता है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा आ जाता है टेन परसेंट लॉ। तो फ्रेंड्स देखिए जो टेन परसेंट लॉ है, सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो हमारा टेन परसेंट लॉ है वो दिया किसने था। तो एक जो व्यक्ति हुए थे लिंडेमान, उन्होंने टेन परसेंट रूल दिया था। टेन परसेंट रूल का मीन्स क्या होता है, आप इसको अच्छे से समझिएगा। फ्रेंड्स मान लो सबसे पहले हमारे पास क्या है, घास है, ठीक है, ग्रास है हमारे पास। जो घास है उसको कौन कंज्यूम कर रहा है, उसको एक ग्रास होपर कंज्यूम कर रहा है और उसको कंज्यूम करने से उसको जो एनर्जी मिली है वो कितनी मिली है, वन थाउजेंड जूल उसको क्या मिली है, एनर्जी मिली है। लेकिन टेन परसेंट जो रूल है वो क्या कहता है कि जब वो एनर्जी ट्रांसफ़र होती है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल पर, जब एनर्जी ट्रांसफ़र होती है तो सिर्फ कितनी ट्रांसफ़र होती है, only and only ten percent transfer होती है। तो टेन थाउजेंड जूल घास को खाने से किसको मिल रही है, ग्रास होपर को मिल रही है। अब ग्रास होपर को कौन खा रहा है, एक फ्रॉग है, वो किसको खा जा रहा है, ग्रास होपर को। तो उसके पास जो फ्रॉग को किसने खा लिया है, सॉरी ग्रास होपर को किसने खा लिया है, फ्रॉग ने। तो फ्रॉग के पास जो एनर्जी है वो टेन थाउजेंड नहीं पहुंचती है, वन थाउजेंड टेन थाउजेंड नहीं पहुंचती है, वो उसके पास कितनी पहुंचेगी, टेन थाउजेंड का टेन परसेंट, टेन थाउजेंड का टेन परसेंट। तो टेन थाउजेंड का टेन परसेंट कैसे निकालते हैं, ten thousand multiply ten by hundred, तो कितना आएगा यहाँ पर हमारे पास वन थाउजेंड। मेंढक के पास जो एनर्जी पहुँचेगी वो वन थाउजेंड पहुँचेगी। दोबारा से देखिएगा फ्रेंड्स कि हमारे पास क्या है, घास है, घास को कौन खा रहा है, एक ग्रास होपर खा रहा है। ग्रास होपर को घास को खाने से टेन थाउजेंड एनर्जी मिल रही है, टेन थाउजेंड जूल एनर्जी मिल रही है। जूल क्या होती है, एनर्जी की यूनिट होती है, ठीक है। तो उसको क्या मिल रही है, इतनी उसको एनर्जी मिल रही है टेन थाउजेंड जूल। तो अब जब जो मेंढक है वो टिड्डे को खाएगा तो उसको टेन थाउजेंड जूल नहीं मिलेगी, उसका कितना मिलेगी, टेन परसेंट मिलेगी। और जब उसका टेन परसेंट निकालेंगे तो क्या आएगा, one thousand joule. One thousand joule का फिर टेन परसेंट किसको मिलेगी, स्नेक को मिलेगी, क्योंकि स्नेक किसको खा रहा है, फ्रॉग को खा रहा है, यानी उसको कितनी मिली, हंड्रेड जूल। और फिर जो हमारी चील है वो चील किसको खा गई, सांप को खा गई, तो उसको कितनी मिलेगी, हंड्रेड का टेन परसेंट, यानी उसको टेन जूल। तो लास्ट तक चील के पास कितनी एनर्जी पहुंची है, टेन जूल। तो I hope आप लोगों को अब अच्छे से समझ में आ गया होगा कि जो टेन परसेंट का लिंडेमान रूल है वो किस तरह से चलता है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप लोगों को दो पिरामिड दिखा दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। यहाँ से आपके जो एमसीक्यू बनने के चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। एक आपको दिख रहा होगा पिरामिड जो सीधा पिरामिड है और एक हमारे पास उल्टा पिरामिड है। तो फ्रेंड जो सीधा पिरामिड है ये हमारा स्थल पे बनता है। सीधा पिरामिड कहाँ पे होता है? स्थल के लिए होता है। उल्टा पिरामिड है वो सागर और मरुस्थल में। आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्थल पर कैसा पिरामिड मिलता है, सीधा, उल्टा या दोनों। तो स्थल पर जो पिरामिड है वो सीधा पिरामिड, सागर और मरुस्थल में उल्टा पिरामिड। ओके, ऐसा क्यों फ्रेंड्स? क्योंकि यहाँ पर सबसे स्थल पर सबसे ज़्यादा क्या मिलेंगे आपको? उत्पाद मिलेंगे, प्रोड्यूसर मिलेंगे, पेड़ पौधे सबसे ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको क्या मिलेगा? उपभोक्ता मिलेगा और उसके बाद आपको क्या मिलेंगे? अपघटक मिलेंगे। तो इसका जो पिरामिड है वो कैसा बनता है? स्थल वाले का सीधा पिरामिड बनता है। और जो सागर है मान लो, अब सागर के अंदर जो प्रोड्यूसर होंगे वो तो क्या होंगे? बहुत ही कम होंगे, ठीक है। तो इसलिए क्योंकि सागर और मरुस्थल में, अब मान लो मरुस्थल ही ले लो, तो मरुस्थल में पेड़ पौधे क्या होंगे? बहुत कम होंगे। पेड़ पौधे कम होंगे तो वहाँ पर जो कंज्यूमर्स हैं वो भी कम रह रहे होंगे, उनको कंज्यूम करने वाले भी कम ही होंगे, लेकिन वहाँ पर अपघटक क्या होंगे? ज़्यादा होंगे। तो इसलिए वहाँ पर कैसा पिरामिड बनेगा? उल्टा पिरामिड। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो सागर है, मरुस्थल है, उनके ऊपर जो पिरामिड बनेगा वो कैसा मिलेगा? तो वो उल्टा पिरामिड मिलेगा। तो फ्रेंड्स जो हमारी जो फर्स्ट यूनिट थी इसके अंतर्गत हमारा इतना ही पोर्शन था। तो हम लोगों ने इसको अच्छे से कंप्लीट किया है और मैं आप लोगों से उम्मीद कर सकती हूँ कि आप लोगों को समझ में ज़रूर आया होगा। अब आप लोगों को क्या करना है, जो भी आपके डाउट हैं उन डाउट्स को आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है, ठीक है, ताकि मैं उनको सॉल्यूशन कर सकूँ, ठीक है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, वीडियो को देखना है। देखने के बाद अपने कॉपी पेन से उनके क्या बनाने हैं, आपको नोट्स बनाने हैं, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। या आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नेक्स्ट चीज़, आपको वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है। अगर फर्स्ट टाइम आपने ये वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी आपका जो HSSC TGT का जो एग्ज़ाम होने वाला है और हमने उसका टारगेट क्या लिया है, फिफ्टींथ अप्रैल, पंद्रह अप्रैल तक हम इस सिलेबस को क्या कर देंगे, कंप्लीट कर देंगे। तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए आप लोगों से मिलते हैं किसी अदर प्रोडक्टिव वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिएगा, आप लोगों के कमेंट लिखिएगा।
Thanks.
स्टॉप कहाँ से करूँ?